प्रिय छात्रों, हिंदी के इस शिक्षण सत्र में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम गद्य खंड के अंतर्गत निष्ठा मूर्ति कस्तूरबा पाठ के लेखक काका कालेलकर जी के लेखक परिचय का अध्ययन करेंगे। प्रश्न पत्र में दिए गए लेखकों में से किसी एक का परिचय लिखना होता है, जिसके लिए कुल तीन अंक निर्धारित हैं। प्रायः किसी लेखक का परिचय जीवन परिचय, भाषा शैली, रचनाएं और हिंदी साहित्य में स्थान इन शीर्षकों के अंतर्गत लिखा जाता है। तो आइए इन्हीं शीर्षकों के अंतर्गत हम काका कालेलकर जी का लेखक परिचय देखें। सबसे पहले जीवन परिचय। प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री, उच्च कोटि के विचारक एवं महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी काका कालेलकर का जन्म 1 दिसंबर 1885 ईस्वी को महाराष्ट्र के सतारा जिले में हुआ था। इनका पूरा नाम दत्तात्रेय बालकृष्ण कालेलकर था। इनकी मातृभाषा मराठी थी। अहिंदी भाषी होते हुए भी इन्होंने संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी, गुजराती, बांग्ला आदि भाषाओं का गहन अध्ययन किया। इन्होंने न केवल हिंदी सीखी बल्कि उसके प्रचार प्रसार में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के निकटतम सहयोगी होने के कारण ये काका के नाम से पुकारे जाने लगे। स्वतंत्रता सेनानी होने के कारण इन्हें जेल यात्रा भी करनी पड़ी। अपनी सूझबूझ, विलक्षणता और व्यापक दृष्टिकोण के कारण इनकी गणना देश के प्रमुख अध्यापकों एवं व्यवस्थापकों में होती है। इनकी रचनाओं में भारतीय संस्कृत एवं राष्ट्रवाद की प्रधानता है। पद्म भूषण आदि सम्मानों से अलंकृत कालेलकर जी 21 अगस्त 1981 ईस्वी को पंचतत्व में विलीन हो गए। भाषा शैली देखें। काका साहब की भाषा परिष्कृत खड़ी बोली है। इनकी भाषा में तत्सम और तद्भव शब्दों के साथ अंग्रेजी, अरबी, फारसी, गुजराती आदि भाषाओं के शब्द मिलते हैं। इन्होंने विवेचनात्मक, आत्मकथात्मक, विवरणात्मक, व्यंग्यात्मक, चित्रात्मक आदि शैलियों का सुंदर प्रयोग किया है। इनकी भाषा शैली इनके भावों को व्यक्त करने में पूर्णतः समर्थ है। यथा, दुनिया में दो अमोघ शक्तियां हैं, शब्द और कृति। इसमें कोई शक नहीं कि शब्दों ने सारी पृथ्वी को हिला दिया है, किंतु अंतिम शक्ति तो कृति की है। रचनाएं। कालेलकर जी ने विविध विषयों पर अपनी लेखनी चलाई है, जिनका संक्षिप्त विवरण निम्नवत है। पहला, निबंध संग्रह, जीवन साहित्य, जीवन काव्य, सर्वोदय आदि। दूसरा, यात्रा वृत्तांत, हिमालय प्रवास, यात्रा, उस पार के पड़ोसी आदि। तीसरा, संस्मरण। इनकी एक पुस्तक का नाम संस्मरण ही है। इसके अलावा बापू की झांकी आदि। आत्मचरित्र, जीवन लीला, धर्मोदय आदि। संपादन, सर्वोदय पत्रिका। इन्होंने सर्वोदय नामक पत्रिका का संपादन भी किया है। हिंदी साहित्य में स्थान। काका कालेलकर जी का हिंदी साहित्य में अद्वितीय स्थान है। प्राचीन भारतीय संस्कृत, नीति आदि के साथ युगीन समस्याओं को सशक्त रूप में प्रस्तुत करने के लिए ये सदैव याद किए जाएंगे। प्रिय छात्रों, मुझे उम्मीद है कि आपने कालेलकर जी के लेखक परिचय को अच्छी तरह समझ लिया होगा। इसे लिखें और स्मरण करें। बहुत बहुत धन्यवाद।